Hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। तो इस टाइम बज रहे हैं सुबह के साढ़े पाँच और कल ही अचानक से हमें पता चला कि हमें गांव जाना है, कुछ है जिसकी वजह से हमें गांव जाना है। तो चलिए फटाफट से रेडी हो जाते हैं और इसके बाद हमें निकलना है, रेडी होना है, तो अभी काम भी है। तो उसके बाद <laughs> जल्दी जल्दी मैं यार क्या बोलूँ, तो बस हमें निकलना है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि आज है बाबू का मुंडन, यानी कि मेरी देवरानी के लड़के का मुंडन। तो बाबू को और प्रियांशी को घर छोड़कर जाएंगे क्योंकि बारिश बहुत ही जोरों से लगी पड़ी है, इसी वजह से। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से चलते हैं, फिर रास्ते में आप लोगों से मिलते हैं, ठीक है
गाइस। अभी हम लोग जस्ट गांव के लिए निकल चुके हैं, निकल क्या चुके हैं, आधे रास्ते पहुंच चुके हैं, यानी कि हमें काफ़ी आधे रास्ते आ गए ना, आ, मतलब आधे रास्ते से ज़्यादा आगे पहुंचने वाले हैं।
पहुंचने वाले
तो चलिए चलते हैं।
तो गाइस यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा डांस कर रहे थे, सॉन्ग चल रहा था जो है रिमझिम, आपको तो पता ही है। और हम लोगों को घर से थोड़ा सा लेट हो गया था क्योंकि ये गाड़ी लेने चले गए थे दोस्त के यहाँ, लेकिन जब यहाँ पे पहुँचे तो उसका उल्टा ही हुआ कि यहाँ पर हम लोगों को लेट नहीं बल्कि हम लोग जल्दी आ गए। तो अभी मैं आपको बताऊँगी।
तो गाइस इस समय बज रहे हैं, कितने बज रहे हैं? साढ़े दस। और हमें बोला गया था कि साढ़े सात बजे हमें निकलना है, तो हम लोग सुबह मॉर्निंग में साढ़े पाँच बजे ही उठ गए थे कि जाना है, जल्दी जल्दी नाश्ता बनाएं इनके लिए, मतलब कि पूड़ी कचौड़ी और चाय। नहा धोकर सारे काम कर कर बर्तन धुलकर हम लोग यहाँ पर साढ़े सात या आठ बजे तक पहुँच गए थे। और अब निकल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर रेडी ही नहीं थे लोग, वेट कर रहे थे हम लोग क्योंकि हमको आज इलाहाबाद भी निकलना है। और जैसा कि आपको पता है कि बाबू को घर छोड़ कर आए हैं और रिमझिम को तो आप जानते ही हैं कि मेरी बिटिया है, है ना?
हाँ, मम्मा है,
यानी कि मम्मा यानी कि मम्मा ही लगे, यानी कि मेरी भाभी की, यानी कि बड़ी भाभी की उनकी लड़की। मैंने कहा आप लोगों को सारी चीज़ें बता देती हूँ, फिर वहाँ चल के आगे रिकॉर्ड करती हूँ।
देख रहा है
बाबू देख रहा है और ये हाई कर रहा है पीछे। ले लिया जाए क्या उसको, ले लिया जाए क्या? तो बस चलिए चलते हैं। बाबू को मन हुआ कि इसी में ले लेते हैं और काफ़ी क्यूट हो गया, अभी दिखाऊंगी आप लोगों को। और देवर देकर गए थे मुझसे रूम में, बट वहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा था, लाइट नहीं थी। मेरा बल्ब मम्मी बता रही थी कि फुट के टूट के गिर गया, तो बस इसी वजह से मैं नहीं दिखा पाई, अभी वहाँ पर दिखाऊंगी। तो चलिए मिलती हूँ आगे थोड़ी देर से आप लोगों से, ठीक है।
तो गाइस इसको देखकर हमारी हालत ख़राब हो गई थी, आप देख सकते हो रोड जो है वो बीच में है और यहाँ पे मैंने स्लो मौसम नहीं किया है, बिल्कुल स्लो स्लो गाड़ी जा रही है क्योंकि रोड के बराबर पानी आ चुका है। और आप देख सकते हो, ये देखिए कितना ज़्यादा पानी आ गया था। तो उसको देखकर तो मेरी हालत ख़राब हो गई थी, फिर इन सबको देखकर मैं खुश हो गई। आप देखिए हरियाली, इतनी अच्छी हरियाली शायद ही आपको कहीं देखने को मिले। जब मैं गाँव जाती हूँ ना, जब भी मुझे इतना अच्छा मौसम, इतना अच्छा लोकेशन देखने को नहीं मिलता है। और रियल में मुझे इस तरह की हरियाली बहुत ही ज़्यादा पसंद है कि आपका बीच में घर हो, अगल बगल खेत हो, पेड़ पौधे हों और आपने कुछ बो रखा हो खेत में, तो उस तरह से अच्छा लगता है।
और सब सिर्फ घर घर हो ना तो वो मुझे नहीं अच्छा लगता। तो इन सब की यादें मैं अपने कैमरे में कैद कर रही हूँ ताकि मैं जब भी मेरा दिल करे मैं देख सकूँ। और यहाँ पे ये अब जो पहाड़ देख रहे हैं, इसी पहाड़ के पास हम गए थे। कितनी दूर से लग रहा है ना, कितना अजीब सा, मतलब छोटा छोटा सा जैसे टीला टाइप का होता है ना, उस टाइप का, लेकिन ये रियल में बहुत ही ऊंचा पहाड़ है, बहुत ही ऊंचा। हम काफ़ी ज़्यादा दूर में हैं। तो इस पर आपको पता है ये जो दिख रहा है ना, जैसे लग रहा है घास जमी है ना, ये घास नहीं है। ये जो पेड़ दिख रहे हैं ना आपको छोटे छोटे से, आ, इस जैसे कि ये देखिए, ये छोटे छोटे से पेड़ है ना, ये पेड़ उन पर जमे हुए हैं। आप ये आप बोलोगे कि आपको यहाँ से कैसे पता, जब मैं वहाँ पहुँची तब मैंने देखा कि पेड़ मतलब पहाड़ पे निकले हुए हैं, इतने इतने बड़े बड़े पेड़ निकले हुए हैं। आप जब खुद देखोगे ना तो आप खुद आपको खुद यकीन होगा। और देखिए कितना प्यारा लग रहा था यार वाकई में। और जब हम बीच में आए ना, चारों तरफ से एकदम घने घने से पेड़ और बीच में देखिए पहाड़ दिख रहा है ना, बहुत ही अच्छा लोकेशन था यार, सच बता रही हूँ। तो कुछ लोगों को हो सकता है बोरिंग लगे, लेकिन ये <laughs> पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से, पहली बार मैं कहीं गई हूँ इस तरीके से। <laughs> और यहाँ पे ये देखिए वर्षा भी रिकॉर्ड कर रही थी, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लोकेशन था यार, सच बता रही हूँ। ये देखिए ये है पहाड़, ऐसे स्टार्टिंग है और आप पेड़ देखिए, देख रहे हो आप, इसी तरीके से ऊंचे तक चला गया हुआ पहाड़, आप खुद अब गेस कर सकते हो। ये देखिए अभी हम पहुंच चुके हैं, तो चलिए अब हम आपसे मिलते हैं थोड़ी देर से, ओके।
देखो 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 देखो, ले ले मिल लीजिए मिल लीजिए भाई। वो देखो वो देखो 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 देखो, आज टकलू हो जाएगा बाबू, आज टकलू हो जाएगा, टकलू हो जाएगा क्या, गंजा हो जाएगा क्या? इधर देखो इधर देखो इधर देखो, लेंगे ए पास ले लो मेरा बाबू, ए ए ए बाबू आज टकलू हो जाएगा बेटा, ले लो रंजी, आज ततलू हो जाएगा। ले mummy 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 mummy
तो यहाँ पे मैंने वॉइस ओवर क्यों की गाइस, क्योंकि प्रॉब्लम थोड़ी सी ये हो गई थी यहाँ पर जो जिस फ़ोन से मैं रिकॉर्ड कर रही थी इनके फ़ोन से, तो उसमें क्या हुआ ना कि गाना मतलब सॉन्ग लगा रखे थे, फ़ोन आ रहा था तो वो बज रहा है मेरे शून्य शून्य पैर, तो कॉपीराइट आ जाता। ऑलरेडी मैंने दस सेकंड का गाना दे दिया है और इसी वजह से। और ये हैं बाबू की मम्मी जी, यानी मेरी देवरानी जी, इनसे मिल लीजिए, काफ़ी दिन के बाद आपने इनको देखा होगा है ना। तो बस आप लोग एंजॉय कीजिए और बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को सब कुछ।
mummy mummy ये है मम्मा, ले ले कहाँ जा ले।
तो अब हम मंदिर पे पहुंच चुके हैं। आप देखिए मंदिर भी पहाड़ के ऊपर है, साइड साइड में पेड़ हैं, कुछ इसी तरीके का जो पहाड़ मैं आपको दिखा रही थी वो भी सेम इसी तरीके का था।
इधर देखो।
और ये बोल रहे थे इधर देखो, तो मैं वॉइस ओवर करूँगी ना तो आप लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, तो आप लोग सुनिए हम लोगों की बातें, हम लोग कैसे बात कर रहे थे, तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा मेरे ख्याल से। और ये काफ़ी ऊंचे पर है, मेरे पैर भी दुखने लगे थे चलते चलते, तो फ़ोन थोड़ा सा हिल रहा था। मैंने सोचा इसको मैं ना डालूँ, लेकिन अगर मैं ना इसको शेयर करती ना तो फिर क्या करती। आप लोग भी बोलते हैं आप लोगों अपने अपने देवरानी और मम्मी जी को नहीं दिखाया, तो मैं बाबू को लेकर घंटी बजवा रही थी। तो बस इसी तरीके से है। और अब हम इस चलना स्टार्ट कर रहे हैं। चप्पल जो हमारी थी वो हमने गाड़ी में रख दी थी और काफ़ी ऊंचा है, ये देखिए आप, जस्ट इसी तरीके का है। क्या मैं बोलूँ, तो ये रिकॉर्डिंग आपके जीजू कर रहे हैं तो वही इतना ज़्यादा हिला रहा है ना, क्योंकि उनकी तो आदत आदत है नहीं है। जब आप रिकॉर्ड करने लगते हो तो आपकी आदत हो जाती है। यहाँ पे मैंने स्लो मोशन में कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्होंने हिला विला दिया था इसी वजह से। और बाबू को लेकर मैं चढ़ ही नहीं पा रही थी क्योंकि मैं साड़ी पहनी हूँ और साड़ी पहनने की मेरी आदत है नहीं। और अभी कुछ लोग बोलेंगे दी आपकी देवरानी पल्लू रखी, आप नहीं रखे हो। रीज़न मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि देवरानी पल्लू इस वजह से रखी हैं क्योंकि भैया है, मैं तो उनको मना ही करती हूँ, लेकिन उनका दिल है तो वो रखती हैं। तो उनके भैया हैं जो जेठ लगे, और मेरे कोई जेठ है नहीं, मैं भी भैया के सामने रखती हूँ। जो मेरे बड़े वाले भैया हैं, बड़ी वाली भाभी है ना, उनके वाइफ हस्बैंड जो हैं, तो उनके सामने मैं भी रखती हूँ। तो मेरे से कोई बड़ा यहाँ है नहीं, इस वजह से मैंने नहीं रखा। और मेरी देवरानी से बड़े मेरे हस्बैंड जी हैं, इसी वजह से वो रखी हुई हैं। ये देखिए पेड़, ये पहाड़ पर पेड़ है, आप देख लीजिए, जो मैं आपको दूर से दिखा रही थी ना, तो वो भी कुछ इसी तरीके का था, बट ये नहीं था। तो चलिए अब हम ऊपर दर्शन करते हैं और फिर मुंडन कराते हैं। फिर जितना हो सकेगा उतनी सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पर भीड़ थी, हमें लगा ही नहीं था कितनी ज़्यादा भीड़ होगी, इसी वजह से मैं ऊपर नहीं गई हूँ। और मंदिर का गेट बंद था, सभी बाहर से कर रहे थे, बट मैं सीढ़ियों से ही पैर मैंने माथा टेक लिया था, ऊपर नहीं गई हूँ। और यहाँ पर मम्मी जो घर से पूड़ियाँ बनकर आती है ना, पूड़ी हलवा जो भी, तो वो चढ़ता है ना, मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं, मतलब पता याद नहीं आ रहा इस टाइम में, तो आप लोग बताइएगा। तो बस वो वही चढ़ा रही थी बस। और ये देखिए कितने ज़्यादा पेड़ लगे हुए हैं, ये पहाड़ है पूरा ऐसे चला गया है, आप देख सकते हो। तो पहाड़ पर ही ऐसे पेड़ निकले हुए हैं जैसा मैं आपको दिखा रही थी। तो ये बोल रहे थे सब कुछ कैच कर लो ताकि हमारी यादें रहें। हम पहली बार यहाँ पर आए हैं, फर्स्ट बार। हमारे यहाँ जो लड़कों का मुंडन होता है तो यहीं पर होता है। मम्मी बोलती हैं लालापुर, आ, ये बता रहे थे वाल्मीकि जहाँ पर तप किए थे वो है। और लड़कियों का मतलब घर पे होता है, तो मेरी बाबू का घर पे ही हुआ था।
और इनकी मतलब लड़के का यहाँ पर हो रहा है, काफ़ी दूर है। और ये मेरे देवर जी बैठे हुए हैं, <laughs> तो यहाँ पर वो आटा निकाल कर लगा रहे थे। रीज़न बताती हूँ क्यों, रीज़न रीज़न आज कितना रीज़न बोल रही हूँ मैं। आ, वो इस वजह से क्योंकि जो लोई होती है ना, जो रिमझिम लेके बैठी है, वैसे तो बुआ लेकर बैठती हैं बट बुआ नहीं आई हैं उनकी, तो रिमझिम लेकर बैठी हुई है, यानी मेरी बड़ी वाली दीदी की जेठानी की लड़की। तो ये लोई उन्होंने बनाई थी ताकि जो बाल बाबू का निकले तो उसमें ले सके।
इधर कर बैठो।
तो आप देखिए, एंजॉय कीजिए और बताइएगा कैसा कैसा लग रहा है आप लोगों को सारी चीज़ें।
नहीं यार
एक यादगार के लिए मैं वीडियो डाल रही हूँ, मैं अपनी बाबू की भी डालूंगी अगर मुझे मिल जाएगी तो, क्योंकि यही एक यादगार होती है ना कि बच्चे कैसे थे, कैसे क्या हुआ, सारी चीज़ें, इसी वजह से। और मैं खड़ी तो उन्होंने कहा बैठ जाओ तुम भी <laughs> तो फिर मैं बैठ गई क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी इसलिए मैं नहीं बैठ रही थी। तो उन्होंने कहा बैठ जाओ बैठ जाओ, तो मैंने कहा चलो बैठ ही सही, बैठ जाती हूँ। तो बस इसी तरीके से हो रहा था। और बाबू बहुत रो रहा था उतने समय, मतलब अभी तो खेल रहा था लेकिन बीच में अभी अचानक से आप देखिएगा रोने लगेगा। और यहाँ पे कोई भी मास्क वगैरह लगा के नहीं बैठा था। मैं लाई थी तो गाड़ी में मैं निकाल दी थी, गाड़ी में मैंने नहीं लगाई थी क्योंकि शीशा वगैरह बंद था। फिर ऊपर हम आए तो हमें नहीं पता था कितनी भीड़ होगी, तो मैं बार बार फेस पे हाथ लगा रही हूँ, आप देखिएगा। तो बस ऐसी था, बात हो रही थी, सब कुछ हो रहा है। और ये देखिए अचानक से बाबू रोने लगा है, तो मेरा दिमाग उधर लगा हुआ था और मैं बार बार मुंह पे अपने हाथ लगा रही थी उधर जब मैं फेस कर रही थी, तो किसी को बुरा भी ना लगे क्योंकि आ, मास्क लगाना ज़रूरी था, बट यहाँ पे वैसा कुछ नहीं था, किसी ने नहीं लगाया।
ए भाई बात बात ना करना यार, रो रहा है
और बाबू बहुत रो रहा है ये देखिए। फिर मैं उसको गई चुप कराने के लिए, ताली वाली बजा रही थी, फ़ोन चला रही थी, मेरा फ़ोन ही नहीं चला।
तुम्हारे चक्कर में अभी रोने लगेगा फिर हो भी ना पाई।
आप अभी खुद देखिएगा कि उन्होंने, देवरानी जी ने बोला कि गाना लगा दो दीदी, गाना सुनता है, बट नेट ही नहीं चल रहा था। ये देखिए अभी मैं उठ कर गई हूँ उसको चुप कराने के लिए।
ताली वाली बजा दो, चुप चुप हो जाए। लो एक वीडियो दिखा दो कोई।
तो यहाँ पर बाबू रोए जा रहा, आप देख सकते हो। सभी लोग लगे थे उसको चुप कराने में, और मैं भी बीच में देखिए आप नहीं रिकॉर्ड कर पाई, मैं भी लगी थी, लेकिन वो चुप ही नहीं हो रहा था। साथ ही साथ मुझे ये रिकॉर्ड भी करना था क्योंकि एक यादगार है, जैसा मैंने बताया कि जब उनकी मम्मी का भी दिल करे तो वो देख सके कि हाँ मेरी बाबू का मुंडन कैसे हुआ। एक यही यादगार हमारी होती है, ये पल हम समेट के रख लेते हैं कि जब हमारा दिल करे हम देख सके। तो हम भी लगे हुए थे, लेकिन वो मुझे नहीं पहचानता है क्योंकि उसको साल भर होने वाले हैं गए, तो इसी वजह से। और <laughs> बस उसको उसको चुप करा रहे थे। उसके बड़े पापा ज़्यादा परेशान थे उसको चुप कराने में, उसको बार बार बोल रहे थे कि पहले आप मेरे बाबू का वो देखो फिर उसके बाद आप अपना कुछ करो, लेकिन <laughs> है ना। और इनके पापा गए थे इसके लिए खिलौना लेने ताकि ये चुप हो जाए। सभी लोग लगे पड़े थे, लेकिन बच्चे होते हैं ना कि जब जिद ठान लेते हैं तो वो ठान लेते हैं, वो चुप होने का नाम ही नहीं लेते हैं। तो बस यही चीज़ें हैं, आप देखिए देख रहे हैं अपने बड़े पापा के पास भी नहीं चुप हो रहा है। फिर मैंने बोला उनकी मम्मी को दे दो तो वो शायद चुप हो जाए, क्योंकि बच्चे मम्मी के पास ही अपने जाके माँ के पास ही चुप होते हैं और वैसे भी पहचान भी नहीं रहा था ना, इसी वजह से।
वो वो बंदर वो पकड़ ले ले चले ये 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 ये
हम चल ही नहीं पा रहे,
आओ आओ यहाँ फोटो खींच लो,
फोटो नहीं खींच रहे, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं।
ऊपर के देख, चलो आओ आओ
चलते रहो चलते रहो। तो गाइस मुंडन हो गया बाबू का, ये देखिए, और हम लोग निकल रहे हैं।
बाबू का फोटो फोटो
फोटो देखो, फोटो फोटो देखो, फोटो
चलो
फोटो देखो, फोटो पीछे मम्मी जी हैं, उसके ऊपर सभी लोग हैं।
बगीचा में बोली ना बोली जाओ।
बस अब हम चल रहे हैं घर, और घर चलकर ही मैं आप लोगों से मिलूंगी क्योंकि अब बीच में वीडियो नहीं बना पाएंगे। एक सौ बीस तीस किलोमीटर हम लोग दूर आए हैं, चित्रकूट के लगभग पास, और चित्रकूट से दस किलोमीटर दूर हैं। तो अब चलिए निकलते हैं, फिर मिलते हैं आप लोगों से, ठीक है। तो
तो फाइनली बाबू मेरे पास आ चुका और मैंने इसे बिस्किट दे दिया। देखिए कितने ज़्यादा मज़े से खा रहा है। सॉन्ग चल रहा था तो एंजॉय कर रहा था, तो इसी वजह से वॉइस मैंने वहाँ की कट कर दी है क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है जैसा आपको पता ही है। तो थोड़ी सी यादें अपने साथ कि मैं इसके साथ रखना चाहती थी। मस्ती कर रहा था, ये भी कितना खुश है। अब धीरे धीरे बच्चे पहचान जाते हैं ना, तो बस यही है।
तो ये देखिए ये दूसरा पहाड़ है दूसरी साइड का। जब मैं पहले गई थी तो मैंने उस साइड का किया था, अभी मैं दूसरी साइड का कर रही हूँ। और आपको थोड़ा थोड़ा सा लग रहा होगा कि घासें हैं, लेकिन अभी जब हम पास पहुँचेंगे तब मैं आपको फिर से दिखाऊंगी। कैमरा यहाँ से ऑफ कर दूंगी। देख रहे हैं ना, अब आपको स्टार्ट हो गया होगा थोड़ा थोड़ा सा झंकाड़ी टाइप का दिखना। और जब और पास आओगे, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप पेड़े पेड़ सॉरी पेड़ <laughs> ये देख रहे हैं ना, ये देखिए पेड़, इसी तरीके से पेड़ पूरे भरे भरे पड़े हैं यार, क्या बोल जाती हूँ। और ये फिर से वही आ गया, तो मैंने आपको मैंने कहा चलो आपको दिखाती हूँ। ये बिल्कुल ढाल के नीचे है, मैंने कहा इसको मैं फिर से रिकॉर्ड करूँगी क्योंकि अगर आप कुछ ऐसे रिक्स वाले जगह पे जाते हो तो थोड़ा सा अजीब सा डर लगता है। तो एक <laughs> होता है ना कि हम ऐसी जगह पे गए थे और यहाँ से गाड़ी बिल्कुल स्लो जा रही है क्योंकि ढाल भी है प्लस पानी, मैंने बताया ना कि
रोड पे आ गया। जैसे आपने कई बार देखा होगा ना कि गाड़ियाँ जाती रहती हैं, लहरें आती हैं और गाड़ियाँ साइड चली जाती हैं, तो सेम वही कंडीशन थी। और हम काफ़ी दूर आकर वापस भी नहीं जा सकते थे और मुझे डर लग रहा था। मैं इनसे बोल रही थी यार मत चलो मत चलो, कह रहे नहीं धीरे धीरे निकल चलेंगे। आप देखिए लहर इसकी नहीं है इस टाइम में, इसलिए लोग आ जा ले रहे हैं, लेकिन अगर लहर होती तो कोई भी इस पार उस पार ना जा पाता।
तो बस गाइस ब्लॉग का एंड यहीं कर देती हूँ, क्योंकि घर जाने में पता नहीं कितना टाइम लगे और फिर मेरी हालत भी ख़राब हो जाती है ना गाड़ी में, तो इसी वजह से। तो बस बाबू को देखिए एंजॉय कर रहा है <laughs> कैसे बिस्किट खा रहा है। तो चलिए ब्लॉग का एंड यहीं करती हूँ बाबू के साथ। मिलती हूँ अच्छे से वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक मैं बाबू के साथ मस्ती करती हूँ। Okay, bye bye.